Hello everyone and welcome to the video. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अपने स्मार्टफोन को किस प्रकार कार के INFOTAINMENT SYSTEM के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हम लोग क्या सीखेंगे? पेयरिंग, अनपेयरिंग, वायरलेसली और वायर के साथ किस प्रकार आप लोग Android Auto को यूज करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल सीखते हैं कि गाड़ी में ब्लूटूथ को किस प्रकार कनेक्ट करना है अपने फ़ोन से। यानी कि कुल मिला के मैं थोड़ा सा फंबल मार दिया हूँ। कुल मिला के मेरा कहने का मतलब ये है कि स्मार्टफोन को किस प्रकार कनेक्ट करना है अपने कार के INFOTAINMENT SYSTEM से। क्या करना है आप लोग को, सिंपली इसका जो नोटिफिकेशन पैनल है जो आप लोग को यहाँ पे बना हुआ है, जैसे आप लोग मोबाइल में नोटिफिकेशन पैनल को स्वाइप डाउन करते हैं उस प्रकार आप लोग को यहाँ का नोटिफिकेशन पैनल को स्वाइप डाउन करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे स्वाइप डाउन करेंगे तो आप लोग के सामने दिखेगा पेयर्ड डिवाइसेस। क्या दिखेगा आप लोग को? Paired devices. आप लोग को सिंपली इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने ऊपर दिखेगा ऐड डिवाइस, लेकिन उससे पहले आप लोग को अपने फ़ोन में क्या करना है मैं आप लोग को दिखाता हूँ। आप लोग को अपने फ़ोन पे अपना ब्लूटूथ जो है वो उसे इनेबल कर लेना है। क्या कर लेना है? इनेबल कर लेना है। और इसका जो ये, अ, सर्चिंग वाला मोड है, ये जो सर्चिंग मोड हो रही है, इसको स्टॉप कर देना है। क्या कर देना है? इसको स्टॉप कर देना है। ठीक है, स्टॉप करने के बाद आप लोग को यहाँ पे क्या करना है, आप लोग को सिंपली क्लिक करना है ऐड डिवाइस पे। और ऐड डिवाइस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आ रहे हैं, सर्च फ्रॉम INFOTAINMENT और सेकंड ऑप्शन आ रहा है आपके सामने सर्च फ्रॉम फोन। ठीक है, अब सर्च फ्रॉम INFOTAINMENT का मतलब ये होता है कि कार का जो INFOTAINMENT SYSTEM है वो सर्च करेगा आसपास के नियर बाय डिवाइसेस को जो इससे कनेक्ट होगा। लेकिन अगर यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा सर्च फ्रॉम फोन पे तो हमें अपने फोन से सर्च करना पड़ेगा कार INFOTAINMENT को, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत लॉन्ग प्रोसेस है। क्योंकि बेस्ट यही रहता है कि कार का INFOTAINMENT SYSTEM अगर सर्च कर ले हमारे फ़ोन को तो कनेक्शन जो है वो ईजी हो जाता है। वाया वाया ही कनेक्शन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Because मैं अक्सर हमेशा सर्च फ्रॉम INFOTAINMENT use करता हूं, तो मैं आप लोग को भी वही रिकमेंड कर रहा हूं। ठीक है ना। तो चलिए सर्च फ्रॉम INFOTAINMENT पे क्लिक करते हैं और जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे तो यहाँ पे दिखेगा please ensure your Bluetooth device is visible to other devices, यानी कि ये अदर डिवाइसेस आपका INFOTAINMENT SYSTEM और मेरा फोन जो है वो आप लोग का ब्लूटूथ डिवाइस है। तो मेरा, मेरे फोन का नाम यहाँ पे आ चुका है अंशुल्स ए फिफ्टी, क्योंकि मेरा नाम है Anshul Bajpai, तो यहाँ पे नाम आ चुका है अंशुल्स ए फिफ्टी। मैं इसमें क्लिक करूंगा और जैसे क्लिक करूंगा यहाँ पास आप देखिए यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन आ रहे हैं, क्या? Phone, music and smartphone app. क्या आ रहा है? फोन, म्यूजिक और स्मार्टफोन ऐप। ध्यान दीजिएगा आपका फोन वाला इनेबल होना चाहिए और म्यूजिक वाला इनेबल होना चाहिए। और थर्ड वाला तब काम करेगा अगर आप लोग के पास इस गाड़ी का व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर है या तो रजिस्ट्रेशन नंबर है। रजिस्ट्रेशन नंबर बेसिकली आपका गाड़ी का नंबर प्लेट है, ठीक है। और अगर गाड़ी किसी और के नाम पे या फिर नंबर पे रजिस्टर्ड है, फॉर एग्जांपल गाड़ी आप चला रहे हैं, नंबर आपके पापा के नाम का डाला हुआ है, यानी कि नंबर आपके पापा का डाला हुआ है, गाड़ी आप चला रहे हैं, और पापा का मोबाइल नहीं है तो पापा का मोबाइल पे ओटीपी जाती है और अगर ओटीपी एक्सेस करना मुश्किल हो जाएगा तो आप लोग इसके INFOTAINMENT SYSTEM पे Android Auto का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे कंपनी हमें एक और ऑप्शन देती है जो कि है वायर्ड के थ्रू Android Auto का इस्तेमाल करना, जो कि हम अभी आगे चर्चा करेंगे। तो आप लोग हमेशा क्या कीजिएगा, ये तीन ऑप्शन को इनेबल करके रखिएगा, भले ही थर्ड वाला ऑप्शन इनेबल हो चाहे ना हो, आप लोग इसे इनेबल कर दीजिएगा because ये हमें फ्यूचर प्रूफ कर देता है, ठीक है। आप लोग को सिंपली यहाँ पे पेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे पेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख के आ जाएगा ब्लूटूथ पेयरिंग रिक्वेस्ट। इसको सिंपली आपको पेयर पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे इसमें येस पे क्लिक कर देना है। तो वेरीफाइंग पास की यहाँ पे लिख के आ चुका है Anshul से fifty has been connected for music. आप लोग को सिंपली ओके कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे पूछ रहे हैं मेरे सामने अलाउ एक्सेस टू मैसेजेस, यानी कि कार का INFOTAINMENT SYSTEM हमें रिक्वेस्ट भेज रहे हैं कि क्या हम आपके फ़ोन का मैसेज एक्सेस कर सकते हैं, तो मैं अलाउ कर दूंगा। सेकंड आएगा आपके सामने कि क्या अलाउ एक्सेस टू कॉन्टैक्ट्स, तो यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट्स का भी अलाउ कर दूंगा। जैसे मैं अलाउ करूंगा, यहाँ पास में रिफ्रेश हो रही हैं फीड्स अपनी, और जैसे ही रिफ्रेश हो जाएंगी तो सारी अपने जो रिसेंट डायल्ड नंबर्स है, कॉल लॉग्स है, वो अपने को यहाँ पे शो करने लग जाएगा, ठीक है। अब मैं जाता हूँ बैक, और बैक जाने के बाद अब मैं बताता हूँ आप लोगों को कि आप अब ब्लूटूथ किस प्रकार कनेक्ट करेंगे। अभी तो आप लोग अपने फ़ोन को पेयर किए INFOTAINMENT SYSTEM के साथ, अब हमें ब्लूटूथ कनेक्ट करना है। तो ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आप लोग को दिख रहा है मीडिया, क्या दिख रहा है आप लोग को यहाँ पे दिख रहा है मीडिया। आप लोग को सिंपली इस मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे तो अब आप लोग का जो ब्लूटूथ वाला सिंबल है वो इनेबल हो चुका है। अभी तक ये कुछ इस प्रकार ऑक्स, एएम या यूएसबी की तरह ये डिसेबल था, अब ये इनेबल हो चुका है ऑप्शन। आप लोग को सिंपली इस ब्लूटूथ पे क्लिक करना है और जैसे आप लोग ब्लूटूथ पे क्लिक करेंगे, अब आप लोग वायरलेसली इस INFOTAINMENT SYSTEM पे आप लोग गाने प्ले कर सकते हैं, लेकिन आप लोग Android Auto का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अगर आप लोग हमेशा वायर का इस्तेमाल करते हैं तो आप वायर के इस्तेमाल के साथ साथ आप Android Auto and गाने प्ले कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सिंपली गाने प्ले करना चाहते हैं तो आप लोग को इस प्रकार का प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा अगर आप लोग वायरलेसली ये गेम खेलना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ गाने प्ले करने का। लेकिन अगर आप लोग अपने INFOTAINMENT SYSTEM पे Android Auto का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोग को उसके लिए सुजुकी स्मार्ट प्ले कनेक्ट का एप्लीकेशन आप लोग को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा एंड रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। जैसे कि मेरे केस में अभी क्या प्रॉब्लम फंस रही है कि ये गाड़ी जो है मेरी दीदी के नाम पर रजिस्टर्ड है और मेरी दीदी अभी आउट ऑफ सिटी है कह सकते हैं, तो जिस वजह से मुझे अभी उनका एक्सेस मिलना मुश्किल हो रहा है, जिस वजह से मैं आप लोग को वायर के थ्रू दिखाऊंगा कि आप लोग वायर के थ्रू Android Auto किस प्रकार इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें कनेक्ट है। मैं क्या करूँगा, इसमें बैक जाऊँगा और बैक जाने के बाद अब मैं थोड़ा सा अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट टर्न ऑन करूँगा और क्या करना है, आप लोग का जो ये केबल है, आप लोग का जो केबल है इसके यूएसबी वाले सेक्शन पे, यूनिवर्सल सीरियल बस वाले सेक्शन पे आप लोग को सिंपली इसे इंसर्ट कर देना है।
कुछ इस प्रकार जैसे इंसर्ट करना है और फिर आप लोग का ये जो टाइप सी का पोर्ट है, आप लोग को सिंपली अपने मोबाइल के इस वाले पोर्ट पर इसे पिन अप कर देना है कुछ इस प्रकार। जैसे पिन अप करेंगे तो यहाँ पे मेरा चार्जिंग का सिंबल बन के आ चुका है और यहाँ पे कुछ इस प्रकार ये सारे सिंबल बन के आ चुके हैं, ठीक है ना। मैं थोड़ा सा दूर करता हूँ जिस प्रकार से, जिससे आप लोग को बेटर विजिबल हो, और बैक करूँगा। अब बैक करने के बाद क्या करना है, मैं इसकी फ्लैश को बंद कर देता हूँ जिससे आप लोग को प्रॉब्लम ना हो स्क्रीन देखने पर, ठीक है। ओके, तो अब मेरा जो फ़ोन है वो वायर के थ्रू कनेक्ट हो चुका है, यानी कि मैंने वायर कनेक्ट कर लिया। आप लोग देख पा रहे हैं वो वायर है और ये मेरे फ़ोन पे कनेक्ट है। अब देखिए मेरे पास ऑप्शन ऑलरेडी आ चुका है स्मार्ट प्ले स्टूडियो। क्या लिखा हुआ है, open smart play studio to handle app not installed. तो हमें अभी नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? Because जिसके फ़ोन पे ये एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है उसको ये पॉपअप मैसेज आ रहा है, लेकिन हमारे मेरे में इंस्टॉल, लेकिन मेरे पास मेरी बहन के नंबर का एक्सेस नहीं है, तो मैं इसे कैंसिल करूँगा। मैं क्या करूँगा, कैंसिल करूँगा। कैंसिल करने के बाद आप लोग क्या करना है, यहाँ पे सिंपली कनेक्ट पे जाना है और यहाँ पे लिखा है प्लीज़ कनेक्ट your smartphone. Simply आपको स्वाइप डाउन करना है और फिर फ़ोन लिंकेज पे जाना है, और फ़ोन लिंकेज पे जाने के बाद आप लोग को क्लिक करना है Android Auto. और जैसे क्लिक करेंगे आप लोग का वायर कनेक्ट है, ऑटोमेटिकली आप लोग का जो INFOTAINMENT SYSTEM है वो Android Auto पे कन्वर्ट हो जाएगा। आप लोग देखते जाइएगा। ये आप लोग का कुछ थोड़ा बहुत टाइम लगता है, हल्का फुल्का टाइम लगेगा, लेकिन ये चीज़ें जो है Android Auto पे ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगी। देखिएगा आप लोगों को क्या करना है, जिस प्रकार आपका Android Auto पे क्लिक किया वो सर्कल घूम चुका है, यानी कि सर्च हो चुका है। आप लोग को बैक जाना है और बैक जाने के बाद जहां पे अपने के पास यहाँ पे कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा था, अब यहाँ पे आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं Android Auto लिख के आ रहा है। क्या लिख के आ रहा है, Android Auto। आप लोग को सिंपली Android Auto पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग Android Auto पे क्लिक करेंगे आप लोग का INFOTAINMENT SYSTEM जो है प्रॉपरली आप लोग का चेंज हो जाएगा, क्या आ, आ, कार का Android Auto बन जाएगा, ठीक है ना। तो अब आप लोग यहाँ से ईजिली मैप्स को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप लोग के फ़ोन में मोबाइल डेटा रनिंग मोड में है तो आप लोग प्रॉपरली यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे कोई गाना प्ले हो रहा है तो मैं इसको पॉज कर देता हूँ। तो ये आप लोग का बन चुका है Android Auto। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कुछ चीज़ें और मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। जैसे ही आप लोग इस ग्रिड पे क्लिक करेंगे, जो आप लोग का मैट्रिक्स दिख रहा है यहाँ पास में, ये ये जो माइक के बगल पे ये मैट्रिक्स दिख रहा है, आप लोग को सिंपली इसमें क्लिक करना है। और जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पास आप लोग, आप लोग को सारे एप्लीकेशंस दिख जाएंगे यहाँ पे कि जो जो एप्लीकेशंस आप लोग यूज़ कर सकते हैं अपने कार के INFOTAINMENT SYSTEM के थ्रू, ठीक है ना। तो अगर मैं स्पॉटिफाई यूज़ करना चाहूँ, सेटिंग्स यूज़ करना चाहूँ, वॉलपेपर वॉलपेपर जो मेरे मोबाइल पे लगा हुआ है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोग को शो हो रही हैं, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बैक करूँगा और बैक करने के बाद मैं यहाँ पे वॉइस रिकॉग्निशन का इस्तेमाल करके देखना चाहूँगा कि मेरा मेरा जो INFOTAINMENT SYSTEM है वो वॉइस रिकॉग्निशन को पकड़ता है कि नहीं पकड़ता है। और ये वाला फीचर जो मैं आप लोग के सामने फर्स्ट टाइम ट्राई करने वाला हूँ। तो हेलो, how are you?
Oops, something went wrong.
मुझे समझ में नहीं आया कैसा क्यों हुआ। अब यहाँ पे मेरे पास वॉइस रिकग्निशन का एक बटन है जो कि आपके स्टेयरिंग में माउंटेड है। मैं इसमें क्लिक करूँगा। Hi Google,
Oops, something went wrong.
I don't know ये क्या इशू है, सब समथिंग वेंट रॉन्ग का मेरे को इशू समझ में नहीं आया, ठीक है ना। तो बिकॉज मैंने अभी इसको कभी एक बार भी यूज़ भी नहीं किया है तो मुझे मालूम भी नहीं है कि वो ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है ना। तो आप लोग इजीली सॉन्ग वगैरह प्ले कर सकते हैं और कुछ देर बाद मैं चेकआउट करूंगा कि ये जो गूगल वाली दिक्कत है वो दिक्कत क्यों हो रही है और किस वजह से हो रही है, ठीक है ना। तो अभी तक फिलहाल अगर आप लोग फॉर एग्जाम्पल मैप का इस्तेमाल करना चाहेंगे, आप लोग को सिंपली मैप पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे सर्च करूँगा, यहाँ पे सर्च पे जाना है और सर्च करने के बाद आप लोग कुछ भी यहाँ पे देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं सर्च कर रहा हूँ Indore, sorry T O R E, मैंने क्या किया सर्च इंदौर। अब यहाँ पे Indore B R Indore railway station for example search करता हूँ, ठीक है ना। ये आप लोग का इंदौर रेलवे स्टेशन। अब यहाँ पे मैंने सर्च किया इंदौर रेलवे स्टेशन, तो अब ये दिखाएगा कि कितना रूट लंबा है, ठीक है ना। ये दिखा रहा है चौदह घंटे चार मिनट और छः सौ बानवे रुपये का टोल्स है। और यहाँ से मैं जैसे स्टार्ट करूँगा तो यहाँ पे लोडिंग होगी और लोडिंग होने के बाद ये चीज़ें जो है ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएंगी। ये देखिए अब head east avoiding road closure.
Head east. Then, make a U-turn.
अब आप लोग के INFOTAINMENT SYSTEM पे आ,
This route avoids a road closure on National Highway 52.
ठीक है ना, इस प्रकार आप लोग यूज़ करते हैं। अब मैं नेक्स्ट फीचर पे इसका वो जो वॉइस रिकग्निशन फीचर है इसको यूज़ करके आप लोग को दिखाऊंगा। Thank you so much.